हमारे साथ मौजूद हैं सिमडेगा विधायक विमला प्रधान जी, उनसे ही बात करते हैं। सबसे पहले तो एबी न्यूज़ में आपको
धन्यवाद। चलिए,
क्या अब ऐसा आपको लगता है जिस तरह से सरकार का कार्यकाल पूरा हो गया, जनता की कोई ऐसी बातें जो आप पटल पर नहीं रख पाई, सत्र में नहीं रख पाई, कुछ ऐसा चीज़?
देखिए, मैं दूसरी बार विधायक बनी थी 2009 और 2014 के बाद जब यहाँ पर पूर्ण बहुमत की सरकार भारतीय जनता पार्टी की आई तो बहुत सी आवश्यकताएं जो जेन्युइन थी, जैसे रोड है, पुल है, पुलिया है, इन सब चीज़ों का बहुत ही धड़ल्ले से विकास हुआ है। लेकिन अभी जनता की मांग भी बहुत ज़्यादा है, अपेक्षाएं हमेशा बढ़ ही जाती हैं और अगर पुल पुलिया और सड़कें बनती हैं तो टूटती भी हैं, तो उसके कारण बहुत जगह अभी भी सड़कें बनानी बाकी हैं। और कार्यकाल काफ़ी अच्छा रहा, मुझे जनता का सपोर्ट भी मिला और अपने भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ लोगों का भी सपोर्ट मिला है।
अगर हम आपके क्षेत्र की बात करें तो जिस तरह से आगामी विधानसभा चुनाव है, तो कोई ऐसे मुद्दे या फिर जनता की ऐसी समस्याएं जो इन पाँच सालों में पूरा नहीं हो पाया, तो उसके लिए ऐसा आपको लगता हो कि नहीं और वक्त मिलता तो हम जनता की समस्याओं को अच्छे से
देखिए, जनता की आवश्यकताएं तो बहुत हैं, इसलिए वक्त मिलना चाहिए जिससे कि हम उसको पूरा कर सकें। लेकिन जो मुद्दे अभी रह गए हैं उसमें ऐसा नहीं है कि हम लोग देखें भी लोकसभा चुनाव में कि विकास के मुद्दे पर कोई भी विपक्षी नहीं कह सकता है कि विकास का मुद्दा नहीं हुआ। केवल कुछ हमारे आदिवासी क्षेत्र हैं, वहाँ ये दुष्प्रचार विपक्ष के द्वारा किया ही गया है कि जल जंगल जमीन आप लोग की लूट लेगी सरकार। लेकिन जब हम लोग जनता के बीच में पहुँचते हैं और उनसे जब हम लोग पूछते हैं कि आपकी सरकार ने कब आपकी ज़मीन को लूटा है, तो वो लोग निरुत्तर हो जाते हैं। और उसका परिणाम भी आपने देखा कि सो अपने झारखंड में ही नहीं, अपने भारत देश में भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत के साथ लोकसभा चुनाव जीती है। तो आने वाला समय में मुद्दा जरूर विपक्ष का रहेगा जल जंगल जमीन का, लेकिन हम उस मुद्दे को आ, समाप्त करते हुए विकास के मुद्दे पर हम लोग चुनाव लड़ेंगे आने वाले समय में।
जिस आपको नहीं लगता कि जिस तरह से मॉब लिंचिंग की घटनाएं हो या फिर डायन-बिसाही, वो झारखंड में हावी होता जा रहा है, लगातार इसको लेकर हत्याएं हो रही हैं?
देखिए, मॉब लिंचिंग तो जो भी है ये नहीं होना चाहिए। इस तरह की घटनाएं होती हैं तो उससे हम लोग भी आहत हैं। और डायन-बिसाही का जो मामला है वो ट्राइबल इलाका में अंधविश्वास के कारण होता है। जो गांव में लोग सोचते हैं कि कोई डायन-बिसाही कर दिया इसलिए हम लोग बीमार हो गए, लेकिन उसके बाद भी अभी जागरूकता कुछ बढ़ी है, क्योंकि आयुष्मान भारत आने के बाद जो कार्ड आया उसके बाद हम लोग गांव-गांव में इसका प्रचार प्रसार करने लगे। तो आज हमारे सदर हॉस्पिटल हो सिमडेगा का, या वहाँ पर एक बीरू हॉस्पिटल है या रिम्स है, वहाँ भी लोग आके दिखा रहे हैं। लेकिन जहाँ भी इस तरह की घटनाएं हो रही हैं, निश्चित रूप से वहाँ जागरूकता लाने की आवश्यकता है और उसके लिए अपना जो सरकार का जो एजेंसी या विभाग जो है, जनसंपर्क विभाग, उसको आगे बढ़कर काम करना चाहिए।
आप दो बार विधायक रहीं, तीसरी बार आप फिर से जनता के सामने जाएंगी, तो ऐसा क्या मुद्दा होगा जो आप लेकर जनता के बीच जाएंगी?
देखिए, हम, मेरा मुद्दा विकास का ही मुद्दा रहेगा और महिलाओं का सशक्तिकरण जो प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी ने शुरू किया है और महिलाओं को सशक्त कर रहे हैं उस क्षेत्र में, और भी जो एसएच है, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है, उसको हम लोग मतलब ज़्यादा मजबूत करेंगे और महिलाएं आर्थिक रूप से मजबूत हों उसका प्रयास करेंगे। दूसरी चीज़, अपने पूरे झारखंड में 50% आरक्षण महिलाओं को मुखिया के रूप में या प्रमुख के रूप में या जिला परिषद के चुनाव में मिला है, उसमें हमारी महिलाएं फिर से दोबारा जीत कर आवें जो हैं वो, और अच्छे काम करें, उसका हम लोग प्रयास।